नमस्कार दोस्तों, कैसे हैं आप लोग? उम्मीद करता हूँ बेहतर होंगे। और मैं आपको बता दूँ कि मेरी टेस्ट सीरीज आ गई है। इरा ऐप डाउनलोड करें आप, आपको लिंक वीडियो के डिस्क्रिप्शन में दे दी जाएगी और उसके माध्यम से आप हिंदी मीडियम और इंग्लिश मीडियम दोनों मीडियम में अवेलेबल है वो टेस्ट सीरीज। आपके लिए बहुत ही कम प्राइस पे, मिनिमम प्राइस पे वो अवेलेबल है। आप लोग उसको ज्वाइन कर सकते हैं। और एक डेमो टेस्ट भी डाला है कि किस स्तर के क्वेश्चन बन रहे हैं, कैसे वो लिंक हो रहे हैं, ठीक है, वो सारी चीजें आप देख सकते हैं उसमें, ठीक है। चलिए आइए स्टार्ट करते हैं आज का वीडियो। और आपको ध्यान रखिए कि टेस्ट सीरीज जितना जल्दी लेंगे उतने कम रेट में पड़ेगी, जैसे जैसे डेज होते जाएँगे उसके रेट बढ़ते जाएँगे, ठीक है। चलिए आइए स्टार्ट करते हैं आज, ठीक है। आज का हमारा जो टॉपिक है वो बहुत इंपॉर्टेंट है। चलिए कुछ पंक्तियों के साथ स्टार्ट करते हैं आज का लेक्चर। अपना लक्ष्य किसी जादू से नहीं पूरा होगा। आपका जो लक्ष्य है वो किसी जादू से पूरा नहीं होगा, है ना, कि यार मेरा लक्ष्य होगा, हम सोच रहे हैं और हमारा लक्ष्य पूरा हो जाएगा, नहीं, बल्कि आपको ही अपना लक्ष्य प्राप्त करना पड़ेगा। कैसे? मेहनत करके, ठीक है। आपको ये बहुत आसान लाइनें लग रही होंगी, पर अगर इसकी गंभीरता में आप जाएँगे तो आपको ये देखने को मिलेगा कि आपकी मेहनत ही आपको क्या करेगी, आपके लक्ष्य तक पहुंचाएगी। ये बात को आपको ध्यान रखना है, कोई भी डायमेंशन छोड़ना नहीं है। चलिए तो आइए आज अपन चलते हैं आज के टॉपिक पर। आज का टॉपिक है मध्य प्रदेश के नेता प्रतिपक्ष। सर ये टॉपिक इंपॉर्टेंट क्यों है? तो देखिए मैं आपको बताता हूं, पब्लिक अकाउंट कमेटी लोक लेखा समिति के 100 ईयर कंप्लीट हो गए हैं। क्या कंप्लीट हो गए हैं? 100 ईयर कंप्लीट हो गए हैं लोक लेखा समिति के, पब्लिक अकाउंट कमेटी के। और मैं आपको यह बता दूँ कि पब्लिक अकाउंट कमेटी का जो चेयरमैन होता है, अध्यक्ष होता है, वो LEADERS OF OPPOSITION होता है, है ना। तो अगर हम LEADERS OF OPPOSITION हमसे क्यों पूछा जा सकता है, तो ये मैं आपको इसलिए बता रहा हूं क्योंकि लोक लेखा समिति के क्या हो गए हैं, 100 ईयर पूरे हो गए हैं। और दूसरी चीज ये है कि जो कमलनाथ है, हमारे सीएम है, थे पहले, अब वो क्या है, नेता प्रतिपक्ष है, LEADERS OF OPPOSITION है। तो दोनों बातें रिसेंटली एक दूसरे से क्या कर रही हैं, बहुत ज्यादा कोरिलेट कर रही हैं, इसलिए पूछने की संभावना बहुत ज्यादा बन जाती है। चलिए आगे बढ़ते हैं आज के टॉपिक के साथ, और सबसे पहले बात करते हैं हम किसकी, तो सबसे पहले हम बात करेंगे हमारे पहले किसकी, पहले हमारे जो LEADERS OF OPPOSITION थे उनकी बात करते हैं, विश्वनाथ यादव तामस्कर, ठीक है। तो जो तामस्कर जी थे हमारे पहले विपक्ष के नेता थे, ये आपको ध्यान रखना है। और ये छत्तीसगढ़ से आते थे, सीजी से आते थे। हाँ, मैं आपको ये इसलिए मेंशन कर रहा हूं कि हमारे जो पहले सीएम थे वो भी सीजी से थे, पहले LEADERS OF OPPOSITION वो भी सीजी से हैं, ठीक है। पहले सीजी और एमपी एक था, ये बात तो आपको पता ही होगी, ठीक है। और आपको एक बात और ये ध्यान रखनी है कि सेंट्रल प्रोविंस एंड बरार जिसके सीएम थे रविशंकर शुक्ल, पंडित रविशंकर शुक्ल, उसी में ये लेजिस्लेटिव असेंबली के क्या थे, मेंबर थे, ये बात आपको ध्यान रखनी है। 56 से 57 तक ये क्या रहे, LEADERS OF OPPOSITION रहे, ध्यान रखिएगा, ठीक है, विश्वनाथ यादव तामस्कर जी। आगे बढ़ते हैं, अगला है चंद्र प्रताप तिवारी, ठीक है? चंद्र प्रताप तिवारी जी जो थे, ये ऐसे नाम है जो अपने को लगता है कि यार नहीं यार, ये तो हो ही नहीं सकता। ऑप्शन देख के एलिमिनेट कर देते हैं पहले ही। पर ध्यान रखिएगा, चंद्र प्रताप तिवारी जी जो थे, वो हमारे 57 से लेके 62 तक क्या रहे? ध्यान रखिएगा कि हमारे लीडर ऑफ़ अपोजिशन रहे, सेकंड जो है लेजिस्लेटिव असेंबली में दूसरे लीडर ऑफ़ अपोजिशन रहे। बहुत इंपॉर्टेंट है गोवा सत्याग्रह। जब गोवा को किसमें मिलाना था? भारत के अंदर मिलाना था, तो उसके लिए क्या किया गया था? सत्याग्रह किया गया था। और उसमें 15 अगस्त 1955, 15 अगस्त 1955 को गोवा सत्याग्रह में पार्टिसिपेट करने वाले मेंबर में से एक थे। कौन थे वो? चंद्र प्रताप तिवारी। तो आज आपको यह ध्यान रखना है कि गोवा सत्याग्रह क्या है। चलिए आगे बढ़ते हैं अगली बात। अगली है कौन? वीरेंद्र कुमार सकलेचा जी। बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट नाम है वीरेंद्र कुमार सकलेचा जी। ये हमारे दो बार लीडर ऑफ़ अपोजिशन रहे हैं वीरेंद्र कुमार सकलेचा जी, बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट है। थर्ड लीडर ऑफ़ अपोजिशन और कितनी बार रहे हैं तो ये भी ध्यान रखिएगा, दो बार रहे हैं, ठीक है। आपको ये बात बहुत ज़्यादा ध्यान रखनी है, फिर बाद में जाके ये सीएम बने। और सीएम के वीडियो में मैंने आपके इनके बारे इनके बारे में डिटेल भी बताई है, सीएम वाले वीडियो में कल आपने देखा होगा। तो अब आप मेरे को ये बताइएगा कि कब से कब तक सीएम रहे कमेंट बॉक्स में, ठीक है। और आपको यह भी ध्यान रखना है कि भैया लोक लेखा समिति के अध्यक्ष रहे, जैसे ये दिख रहा है आपको, ठीक है। तो पब्लिक अकाउंट कमेटी के अध्यक्ष रहे हैं, ये बात भी आपको ध्यान रखनी है। अब आपको ये पता है कि लीडर ऑफ़ अपोजिशन होगा वही तो होगा लोक लेखा समिति का अध्यक्ष, तो ये बट ऑब्वियस अंडरस्टूड होना चाहिए आपको। मेरी बात समझ गए क्या? चलिए, तो ये ध्यान रखिएगा ये दो बार बने हैं, ठीक है, लीडर ऑफ़ अपोजिशन, और ऐसे सीएम भी हैं जो लीडर ऑफ़ अपोजिशन रहे। चलिए आगे बढ़ते हैं। और मैं आपको बता दूँ कि मेरी टेस्ट सीरीज़ आ गई है, आप लोग टेस्ट सीरीज़ को ज्वाइन करें जितना ज़्यादा हो सके, ठीक है। और टेस्ट सीरीज़ को ज्वाइन करने के बाद क्वेश्चंस को लगाएँ, आप जितनी बार चाहें उतनी बार उन क्वेश्चंस को देख सकते हैं। लगाने के लिए आपको एक ही बार मिलेगा, पर जितनी बार चाहें उनको देख सकते हैं रिवीजन के लिए। अब आते हैं अपन फोर्थ लीडर ऑफ़ अपोजिशन हमारे कौन थे, तो श्यामाचरण शुक्ल। मैंने आपको यह भी बताया था कि वो वही लीडर है ये श्यामाचरण शुक्ल, ये भी हमारे दो बार क्या बने, लीडर ऑफ़ अपोजिशन बने, ये भी ध्यान रखिएगा। और इन्हीं के समय राष्ट्रपति शासन लगा था 1977 में, जब पहली बार लगा। सीएम के वीडियो में मैंने इनकी डिटेल आपको बताई है, ठीक है। तो आपको ये ध्यान रखना है, ठीक है। और कमेंट बॉक्स में बताइएगा ये कब से कब तक सीएम रहे और कितनी बार सीएम रहे, दोनों बातें, ठीक है। मेरी बात समझ गए क्या? चलिए अब आगे बढ़ते हैं। और ये बात आप ये भी ध्यान रखिएगा कि चतुर्थ विधानसभा में फोर्थ लेजिस्लेटिव असेंबली में और नाइन्थ लेजिस्लेटिव असेंबली दोनों में ये क्या रहे हैं, ठीक है, दोनों में ये क्या रहे हैं भैया, लीडर ऑफ़ अपोजिशन। और मैं आपको यहीं पे एक बात बता देता हूँ, मैंने दो गलतियाँ करी पिछले वीडियो में।
एक मेरी पहली गलती क्या थी वो मैं आपको बता देता हूँ। जब गोविंद नारायण सिंह सीएम थे तो मैंने गलती से मुझे विजया राजे सिंधिया बोलना चाहिए और मैंने गलती से यशोधरा राजे सिंधिया बोल दिया है कि जब गोविंद नारायण सिंह सीएम थे, बहुत ध्यान से सुनिएगा, गोविंद नारायण सिंह जब सीएम थे तब सदन का नेता कौन था, लेजिस्लेटिव असेंबली का लीडर कौन था, तो उसमें मुझे विजया राजे बोलना चाहिए, शायद गलती से यशोधरा राजे सिंधिया हो गया है, तो इस बात को आप करेक्ट कर लीजिएगा, ठीक है। अगली बात जो ये इंपॉर्टेंट है, जो मेरे से गलती हुई है, वो जो मैंने किसका हाई कोर्ट चीफ जस्टिस का वीडियो बनाया है, आपको लिंक में मिल जाएगा, बहुत डीप में वीडियो बनाया है। उसमें मैं ये कहा कि मोहम्मद हिदायतुल्लाह जब क्या बने, एक्टिंग प्रेसिडेंट बने, तो पहले ऐसे एक्टिंग प्रेसिडेंट थे जो सुप्रीम कोर्ट के चीफ जस्टिस भी रहे हों। तो एक्चुअली उसमें मैंने ये बता दिया था कि चौधरी चरण सिंह के इस्तीफा देने पर प्रेसिडेंट का पद खाली हुआ, वाइस प्रेसिडेंट का। तो वो ध्यान रखिएगा, चौधरी चरण सिंह नहीं थे, बीवी गिरी थे। कौन थे? बीवी गिरी थे। ये तो आप लोगों को लगता होगा ना सर सामने लिखा है तो पढ़ देते हैं, सर अपनी मेमोरी पे बोलते हैं, ये ध्यान रखिएगा। तो थोड़ा सा नाम इधर उधर हो गए हैं ये दोनों, ये आपको मैं करेक्शन बता रहा हूं। देखिए अपनी गलती को स्वीकार करने का गुण होना चाहिए, ठीक है, कोई बात नहीं, आप लोग इसको करेक्ट कर लीजिएगा। अब आगे बढ़ते हैं अपन पांचवें लीडर ऑफ अपोजिशन पे, ठीक है। अगला कौन है हमारे, तो ध्यान रखिएगा द्वारिका प्रसाद मिश्र, ठीक है। ये हमारे फिफ्थ लीडर ऑफ अपोजिशन थे और द्वारिका प्रसाद मिश्र जी के बारे में मैंने पूरा डिटेल, ये भी क्योंकि हमारे सीएम थे तो सीएम वाले वीडियो में बताया है कि कृष्णायन इनकी रचना है, ठीक है। और मैंने ये भी बताया कि हमारे सीएम भी रहे, ठीक है, और इन्होंने बहुत सारी पत्रिकाओं का प्रकाशन भी किया। मेरी बात समझ गए क्या? चलिए अब अगले बात आते हैं, अगले नाम आते हैं, बहुत ज्यादा इंपॉर्टेंट है, ठीक है, और वो है वसंत सदाशिव प्रधान। ये वसंत सदाशिव प्रधान क्यों है? क्योंकि बहुत जाना माना नाम आपको दिखता नहीं है, बट इंपॉर्टेंट नाम है बसंत सदाशिव प्रधान, ठीक है। ये सिक्स्थ लीडर ऑफ अपोजिशन थे और क्या थे, हिंदू महासभा के क्या थे, ध्यान रखिएगा मेंबर थे, और ये फाइनेंस मिनिस्टर थे, ये ध्यान रखिएगा फाइनेंस मिनिस्टर भी थे, ठीक है। मेरी बात ही आपको समझ में आ गई क्या? तो हिंदू महासभा के सदस्य थे। अब आप मेरे को कमेंट बॉक्स में बताइए जरा, हिंदू महासभा की स्थापना किसने की? बहुत फेमस पर्सनालिटी, भारत रत्न पा चुके व्यक्ति हैं, ठीक है। चलिए आगे बढ़ते हैं। कैलाश जोशी, ये हमारे सीएम रहे Kailash Joshi, seventh leader of opposition रहे। और हम यहाँ पे यहीं पे क्लियर करे दे रहा हूं, कल भी बताया था आज भी बता रहा हूं कि लीडर ऑफ अपोजिशन हमारे कैलाश जोशी थे। और एक क्वेश्चन ये था, सेवंथ है ये, ये क्वेश्चन था कि पहले गैर कांग्रेसी सीएम, तो ध्यान रखिएगा वो तो गोविंद नारायण सिंह ही हम मानेंगे। कैलाश जोशी बाद में आए, भले गोविंद नारायण सिंह बाद में कांग्रेसी बन गए, बट कैलाश जोशी से पहले वो दूसरे पार्टी से क्या बन चुके थे, ध्यान रखिएगा सीएम बन चुके थे। कैलाश जोशी जो है वो हमारे सीएम रहे, बीजेपी के शायद मेरे हिसाब से पहले सीएम है, ठीक है। यह बात आपको ध्यान रखनी है, बहुत ज्यादा इंपॉर्टेंट है। और अगली बात ये इंपॉर्टेंट है कि 24 नवंबर 2019, मतलब ज्यादा समय नहीं हुआ है इनकी डेथ हुए, ठीक है, तो ये आपको ध्यान रखना है। और बहुत सारे करंट अफेयर की बुक में लिख देता है कि कैलाश जोशी की प्रतिमा का अनावरण कहाँ हुआ, देवास में, ये और वो दुनियादारी। ठीक है, कोई बात नहीं, वो जरूरी है। चलिए आगे बढ़ते हैं। अर्जुन सिंह बहुत इंपॉर्टेंट नाम है, ये भी हमारे सीएम रहे। जब भोपाल गैस ट्रेजेडी हुई तब हमारे सीएम कौन थे, तो अर्जुन सिंह थे, ये ध्यान रखिएगा। और ये एट्थ लीडर ऑफ अपोजिशन थे, ये भी ध्यान रखिएगा। तो अर्जुन सिंह पंजाब के क्या रहे हैं, राज्यपाल भी रहे हैं, हमारे सीएम भी रहे हैं और लीडर ऑफ अपोजिशन भी रहे हैं और एचआरडी मिनिस्टर भी रहे हैं ट्वाइस, दो बार। ठीक है, ये बहुत ज्यादा इंपॉर्टेंट बात हो जाती है अर्जुन सिंह के साथ। ठीक है, बहुत सारे डायमेंशन इनके साथ जुड़ जाते हैं। चलिए आइए आगे बढ़ते हैं। अगले हैं सुंदरलाल पटवा। सुंदरलाल पटवा भी हमारे सीएम रहे हैं। पद्म विभूषण से इनको 2017 में सम्मानित किया गया। मैंने बताया कि 16 में इनकी डेथ हुई थी और 17 में इनको पद्म विभूषण दिया गया और नाइन्थ लीडर ऑफ अपोजिशन थे हमारे सुंदरलाल पटवा। मेरी बात समझ गए क्या? ठीक है, चलिए आगे बढ़ते हैं, जो बहुत ज्यादा इंपॉर्टेंट बात है उस पर। विक्रम वर्मा, ये नाम भूलिएगा नहीं, विक्रम वर्मा बहुत ज्यादा इंपॉर्टेंट नाम है। ये एट्थ लीडर ऑफ अपोजिशन है, दसवें लीडर ऑफ अपोजिशन थे हमारे। और मैं आपको बता दूं कब से कब तक थे, तो ये भी ध्यान रखिएगा 93 से लेके 98 तक, है ना, क्योंकि ये पीरियड शायद बहुत ज्यादा इंपॉर्टेंट नहीं है इसलिए मैंने मेंशन नहीं कर रखा है। 93 से 98 तक। कभी-कभी क्या होता है आपसे पूछा जा सकता है, पर ध्यान रखिएगा मुझे नहीं लगता कि टेन्योर पूछेगा। और ये ministry of youth affairs and sports में, गवर्नमेंट ऑफ इंडिया में ministry of youth affairs and sports था ये इनके पास। ठीक है, आगे आते हैं। आगे है गौरी शंकर सेजवार, बहुत बड़ा नाम, गौरी शंकर सेजवार का बहुत बड़ा नाम है। इलेवेंथ लीडर ऑफ अपोजिशन थे, ठीक है, और नर्मदा सेवा यात्रा निकाली गई थी तो उसके इंचार्ज भी थे। नर्मदा सेवा यात्रा कब निकाली गई थी ध्यान रखिएगा, ये आप मुझे बताइए कमेंट बॉक्स में जरा तो। और शिवराज सिंह चौहान ने एक इंपॉर्टेंट बात नर्मदा सेवा यात्रा के साथ क्या थी कि वो जहां से चालू हुई थी वहीं पे आके समाप्त हुई। नर्मदा जी की परिक्रमा करके अमरकंटक से चालू हुई, अमरकंटक में ही समाप्त हुई। तो नर्मदा सेवा यात्रा की डिटेल आप करिएगा। मेरी बात समझ गए क्या? ठीक है, कहेंगे तो मैं उस पर एक वीडियो भी बना दूंगा। ठीक है, तो Gauri Shankar Sejwar एवंथ eleventh leader of opposition थे, ये बात आपके दिमाग में होनी चाहिए। अगली बात, बाबूलाल गौर, ये हमारे सीएम भी रहे हैं बाबूलाल गौर। और बाबूलाल गौर सीएम रहे हैं तो क्या इंपॉर्टेंट है थोड़ा मैं यहीं पे मेंशन करता हूं, ध्यान दीजिएगा। केन बेतवा लिंक परियोजना बहुत ज्यादा चर्चा में है। तो केन बेतवा लिंक परियोजना जब साइन की गई थी पहली बार 2005 की बात कर रहा हूं मैं, तब यूपी के सीएम थे मुलायम सिंह और मध्यप्रदेश के सीएम थे कौन? बाबूलाल गौर। तो मध्य भारत की पहली रिवर लिंकिंग प्रोजेक्ट कौन सा था? तो ध्यान रखिएगा केन बेतवा लिंक परियोजना थी, बहुत ज्यादा इंपॉर्टेंट है। ट्वेल्थ लीडर ऑफ अपोजिशन थे, 2002 से 3 तक थे, ये बात ध्यान रखिएगा दिग्विजय सिंह के सामने। और 2018 में पॉलिटिक्स छोड़ दी और उसके बाद इनकी डेथ हो गई थी। ठीक है, बात समझ गए कि नहीं? चलिए आगे बढ़ते हैं।
अगला है जमुना देवी, वेरी आईएमपी लगा लीजिएगा कहीं पे, लिख लीजिएगा कहीं पे। फ़र्स्ट लीडर ऑफ़ अपोजिशन जो वुमेन कोई कोई भी महिला जो लीडर ऑफ़ अपोजिशन रही, वो पहली वुमेन कौन है? तो जमुना देवी है, ध्यान रखिए। और ये थर्टींथ क्या थी? ध्यान रखिएगा लीडर ऑफ़ अपोजिशन और फ़र्स्ट वुमेन थी। दो बातें आपको ध्यान रखनी है और ये डिप्टी चीफ मिनिस्टर भी रही हैं, है ना? उप मुख्यमंत्री भी रही हैं। ये बात आपको ध्यान में रखनी है। ठीक है? चलिए, आगे बढ़ते हैं अपन। अगला है अजय अर्जुन सिंह। अजय अर्जुन सिंह मतलब अर्जुन सिंह के ये बेटे थे। ठीक है, इसलिए कहीं कहीं अजय अर्जुन सिंह लिखा रहता है, कहीं अजय सिंह लिखा रहता है। ये मैंने पूरा नाम इसलिए लिखा है कभी कभी आजकल क्या लिख देगी? पीएससी अजय अर्जुन मिश्रा। ध्यान रखिएगा, अजय अर्जुन सिंह है, या अजय सिंह की जगह अजय अर्जुन सिंह लिख देगी। अजय सिंह लिखा है तो राइट, कोई दिक्कत नहीं है, बट अजय अर्जुन सिंह लिखा है तो भी राइट, इसलिए मैंने ऐसा लिख दिया इसको। ये दो बार हमारे लीडर ऑफ़ अपोजिशन रहे और फोर्टींथ लीडर ऑफ़ अपोजिशन रहे, ये भी आपको ध्यान में रखना है। बहुत बड़े नेता हैं कांग्रेस के, ठीक है, और ये बघेलखंड क्षेत्र से आते हैं। चलिए आगे बढ़ते हैं। Satyadev Katare fifteenth leader of opposition है, इनके बारे में आपको ज़्यादा इसलिए नहीं पढ़ने हैं, ठीक है, ये ध्यान रखिएगा। सिर्फ़ इतना ध्यान रखना है कि फिफ्टींथ लीडर ऑफ़ अपोजिशन थे, बहुत ज़्यादा इनका नाम उछल के सामने नहीं आता है, ठीक है, इसलिए इनको बहुत ज़्यादा नहीं, बस इतना है कि फिफ्टींथ लीडर ऑफ़ अपोजिशन कौन थे, तो सत्यदेव कटारे। और अगला और बहुत इंपॉर्टेंट नाम है, इस समय मध्य प्रदेश सरकार में पीडब्ल्यूडी मंत्री हैं, ठीक है, और कटेज एंड रूरल इंडस्ट्री के भी मंत्री हैं, ध्यान रखिएगा। तो ये आपको ध्यान रखना है गोपाल भार्गव के बारे में, ये सिक्सटींथ लीडर ऑफ़ अपोजिशन थे, ठीक है, मतलब जब कमलनाथ सीएम थे तब लीडर ऑफ़ अपोजिशन कौन, तो गोपाल भार्गव। ये बात आपके दिमाग में रखनी है। सागर से आते हैं, सागर की एक विधानसभा से ये आते हैं, ठीक है, तो आपको ये बात ध्यान रखनी है, ठीक है। देखिए इनका नाम क्यों उछला था बीच में, इन्होंने अपने एरिया में क्या किया था, एक कोविड हॉस्पिटल अलग से स्टेब्लिश कर दिया था, ठीक है, और अलग से डॉक्टरों की नियुक्ति भी कर दी थी इन्होंने। चलिए आगे बढ़ते हैं। अगला है Kamalnath, seventeenth leader of opposition थे, और अभी वर्तमान में जो लीडर ऑफ़ अपोजिशन है वो कौन है, कमलनाथ। तो ध्यान रखिएगा इनके साथ क्या है खासियत। एटीन्थ क्या थे, सीएम, और सेवनटीन्थ क्या है, लीडर ऑफ़ अपोजिशन। ये बात आपको ध्यान रखनी है। और ये कब से कब तक ध्यान रखिएगा ये कि 19 से, ठीक है, 19 आठ से लेके 19 जुलाई से लेके 19 आठ 2020 से लेके और अब तक हमारे लीडर ऑफ़ अपोजिशन कौन है, कमलनाथ हैं, ध्यान रखिएगा। आप मेरी टेस्ट सीरीज़ ज्वाइन कर सकते हैं मेरे ईरा ऐप में, एंड्रॉयड ऐप है, बहुत जल्दी मैं जो है तो एप्पल स्टोर का, एप्पल स्टोर में अपना ऐप लेके आऊँगा, ठीक है, उसके बारे में मैं आपको पूरी डिटेल दूँगा। अभी मेरे डिस्क्रिप्शन में एंड्रॉयड ऐप है, उसको डाउनलोड कर लीजिए और आप मेरी टेस्ट सीरीज परचेज कर सकते हैं।
ठीक है? आप लोग जितना ज़्यादा हमारे वीडियो को शेयर करेंगे, मुझे लगता है कि मेरे को और अच्छे अच्छे टॉपिक्स पे वीडियो बनाने के लिए मोटिवेशन मिलता रहेगा। और कल मैं एक और इंपॉर्टेंट टॉपिक के साथ आपसे मिलूँगा। तब तक के लिए धन्यवाद। लाइक करें, सब्सक्राइब करें, शेयर करें as much as possible. Thank you, thank you very much.